नमस्कार दोस्तों दिन भर की जो बड़ी खबरे हैं मुख्य समचार लेटिस्ट अपडेट आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं एक एक करके दिन भर के मुख्य समचार आप तक पहुचाएंगे जहां पर पहली बड़ी खबर में बात होगी कॉंग्रेस पार्टी ने कर दी है मुख्य मंत्रिया और राज जिपाल पर बड़ी कारवाई की मांग दूसरी बड़ी खबर में बात होगी महराश्टर के चुनाओं में यहां पर कॉंग्रेस पार्टी दूसरे सिंबल पर लड़ेगी एक सीट पर इसको लेकर के ताज अपडेट आ रही है आखिर क्या कुछ है पूरी खबर जानेंगे तीसरी बड़ी खबर में दोस्तों आप लोगों को यहां पर बताएंगे कि आकिरकार सीची आई पार पार सफाई क्यों दे रहे हैं कि हमारी सरकार के साथ में कोई भी डील नहीं है रिटायर्मेंट इससे पहले बड़ा कुलासा हो गया दोस्तों अगली पड़ी खबर में अहां पर बात होगी अमेरिका में बैलड पेपर के जरिये यहां पर वोटिंग सुरू हो चुकी है और वोटों की किंती भी सुरू हो चुकी है ताज़ा आकड़ा सामने निकल की आया है इसको ले करके भी खबर आप तक पहुँचाएंगे लगातार बने रहे गाए के करके हर मुके समाचार पहुचेगा खबरों में बढ़ेंगे दोस्तों से पहले अगर आप लोग भी खुले तौर पर यही मांग करते हैं कि देश में एक सौस्त लोग तंदर के लिए निसपच चना होना बहद ही जरूरी है और बैलर पेपर के जरिये वोटिंग होनी चाहिए तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजेगा दोस्तों और कमेंड बॉक्स में वीज सपोर्ट बैलर पेपर कमेंड कीजेगा दोस्तों पहल दोस्तों को यहां पर बताते चलें अमेरिकी चुनाव में नेनाया गड़ी आ चुकी है डोनाल्ड ट्रम्प और कमला हैरिस के बीच में काफी करीबी मुकाबला देखने को मिल रहा है यहां पर दोस्तों बताते चलें एक तरफ यहां पर वोटिंग भी सुरू हो चुकी है तो वहीं दूसरी तरफ काउंटिंग भी साथ में ही सुरू कर दी गई है अब दुनिया के सबसे पुराने लोग तंत्र में इस बार कौन बाजी मारने वाला है इसका पता अब कुछी तिनों के अंदर चल जाएगा इस बार के अमेरिकी चुनाव में कई मुद्दे हावी र परनाता है और इतना ही नहीं दोस्तों अमेरिकी चुनाव के जो सुरुवाती सर्वे आने सुरू हुए है उनमें कमला हैरिस को मामुली बढ़क देखने को मिल रही है नियू यॉर्क टाइम्स के पोल के मुताबिक कमला हैरिस को 49 50 वोट मिलते हुए दिख रही है और वहीं डोनाल्ड ट्रम्प यहांपर पिचड़ते हुए न जरा रहे हैं ट्रम्प की बाद करें तो उन्हें 48 50 वोट यहांपर मिल सकते हैं यानि की एक प्रतिसद वोट से ट्रम्प पिचड़ते वोट न जरा रहे हैं दोस्तों बैलिष पेपर के जड़िये अमेरिका में भी सुरू कर दी गई है और यहां पर साथ में ही कांटिंग भी की जा रही है बैलेड पेपर के जरिए वोटिंग होती है तो सीधी सी बात है कि इसमें कई दिन लग जाते हैं वोटों की गिंती करने में और नतीजे जारी करने में लेकिन देश की चंता का भरोसा चुनावी प्रिकरिया पर बना रहे और चुनाव निस्पत छो इसलिए अमेरिका बैलड पेपर से वोटिंग कराता है दोस्तों यह यहां पर खबर आई है इसके साथ ही अगली अपडेट की तरह बढ़ते हैं महराश्टर की वो सीट जहां पर पंजा नहीं प्रेशर कूकर सिंबल पर चुनाव लड़ेगी कॉंग्रिस पाटी महराश्टर विदान सभा की 288 सीटों पर कौन कहां से चुनाव लड़ेगा न प्रेशर कूकर सिंबल पर चुनाव लड़ेगी यहां सीट है कॉलापूर नौर्थ की कॉंग्रिस की परंपरा गत माने जाने वाली कॉलापूर नौर्थ सीट पर यहां खेल कैसे हुआ ये भी बताते चलें क्योंकि कॉंग्रिस की उमिर्वार ने परचा ही वापस ले लिय जानगारी के लिए बताते चलें कि कॉंग्रिस पार्टी का गड़ है कॉलापूर की विधान सभा सीट और यहां पर कॉंग्रिस जबरदफ तरीके से जीट भी दर्ज करती है लेकिन अब जब कॉंग्रिस के प्रत्यासी ने परचा वापस ले लिया है उसके बाद में यहां पर दोफ तो अपडेट आई है सामने इसके साथ ही अगली बड़ी ख़बर की तरह बढ़ते हैं आखिर सीजी आई डिवाई चंदरचूर को बार बार सफाई रिटायरमेंट से पहले क्यों देनी पड़ रही है सीजी आई बोले नियाए पालिका की सोतंतरता का मतलब यह न पर आरफा खानम से वानी पत्रकार हैं उन्होंने कहा की ए और जेड के बीच में यू भी कहीं आता है मिलर्ड उमर खालिद नाम तो सुना ही होगा यह यहाँ पर देख सकते हैं कि उमर खालिद को अब तक जमानत ना मिलने पर पत्रकार ने सवाल खड़े कर दिये हैं दोस् पी में योगी और अमिसाह में लड़ाई चल रही है दोनों अपना अपना डीजीपी रखना चाहते हैं देखना यह होगा कि कौन किस पर भारी पड़ता है यह संजय सिंग की तरफ से दोस्तों बयान आया है सामने इसके साथ ही दोस्तों हिमंद बिस्ब सर्मा और उडिसा क गवर्नर पर कॉंग्रेस पार्टी ने की है कारवाय की मांग चुनाव आयोग पर निकाली भड़ास कॉंग्रेस के नेता जैराम रमेश ने हरियान विधान सभा के चुनाव में आनिया मिजताओं की सिकायतों से निपटने के मुद्धे पर चुनाव आयोग की कड़ी आलू बसर्मा के सामफरदाईक और भड़काव बयानबाजी के लिए उनके खिलाब कारवाई की मांग भी की है और इतना ही नहीं दोस्तों जैराम रमेश ने औरीसा के राचेपाल रगवरदास से जुड़े एक अन्ने मुद्दे को यहाँ पर उजागर किया जिन्हों ने यहाँ पर देख सकते हैं कि जमसेदपुर में चुनावी परचार किया था कॉंग्रेस पार्टी ने तर्क दिया है कि समयधानिक पर बैठा हुआ वेक्ति आकिर कैसे चुनाव परचार कर सकता है ये यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि चुनाव आयोग के पास जब सिकाए जाती है तो चुनाव आयोग कहता है कि हमारे पास तो कोई सबूत ही नहीं है इस तरीके से देश का निस्पच्छ चुनाव आयोग काम कर रहा है दोस्तों बड़ी अपडेट है महराश्ट्र से जहाँ पर सरत्पवार ने चुनावी राजनीती से सन्यास के संकेत दिये बोले कहीं तो रुकना ही पड़ेगा जिहां दोस्तों बताते चलें NCP सरत्पवार के प्रमुख सरत्पवार ने संकेत दिये हैं कि वे अब कोई भी चुनाव नहीं लड़ेंगे सरत्पवार ने कहा है कि कहीं तो रुकना पड़ेगा महराश्ट्र चुनाव से पहले सरत पवार का ये बड़ा वयान सामने निकल के आया है सरत पवार को राजनीती का चानक टिभी का जाता है और यहाँ पर भाजपा पूरी तरह से सरत पवार के सामने बैक फुट पर ही हर चुनाओ में नजराती है क्योंकि जो रड़नित्दी सरत्पवार बनाते हैं उसकी काट यहाँ पर बीजेपी के पास होती ही नहीं है और बीजेपी को मोगी खानी पडती है सरत्पवार ने कहा है कि मैं कोई चुनाओ नहीं लड़ना चाहता चुनाओ को ले करके मुझे अब रुकना चाहिए और नई पीड़ी को आगे आना चाहेंगे ये यहाँ पर कहना है दोस्तों सरत पवार का इतना ही नहीं नेता वेपच्छ राहूल गांधी की तरफ से अपडेट आ रही है राय बरेली के दोरे पर पहुँचे राहूल गांधी नौ सडको का किया है लोकारपान सहिद चौक का भी उदगाटन किया है जिया दोस्तों नेता परतिपच्छ और राय बरेली से सांसद राहूल गांधी दिस्वा की बैठक में सामिल हुए इससे पहले वहाँ यहाँ पर लखनव होते हुए राय बरेली पहुँचे और आप लोगों को आगे बताते चले इस दोरान यहाँ पर राहूल गांधी कई कारक्रामों में सामिल हुए और इतना ही नहीं कॉंग्रेस के जो तमाम नेता हैं उनसे भी यहाँ पर राहूल गांधी ने मुलाकाद दोस्तों की है इस समय की आज की दोस्तों तमाम बेहद ही बड़ी खबरे थी मुख्य समचार सामने निकल के आए जो हमने आप तक का बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद जय भारत